दोस्तों, katherine Mansfield मेरी सबसे फेवरेट शॉर्ट स्टोरी राइटर हैं। इसका कारण यह है कि ये अपनी छोटी-छोटी कहानियों के ज़रिए बड़ी गहरी बात किया करती थी और इन्हीं छोटी-छोटी कहानियों के ज़रिए इन्हें इंटरनेशनल फेम मिली। आज भी मैं इनकी एक बड़ी फेमस कहानी आप लोगों के साथ में डिस्कस करने जा रहा हूँ। इस कहानी का नाम है अ Dolls House. इस कहानी के ज़रिए katherine Mansfield ने यह बताने की कोशिश की है कि कम से कम हमें अपने बच्चों के दिमाग में ये भेदभाव का जहर नहीं घोलना चाहिए। देखिए, बच्चे भगवान का रूप होते हैं। अगर आप इसी उम्र में उनको भेदभाव सिखा दोगे तो वो आगे जाकर क्या बनेंगे। हम लोग शुरू करते हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। कहानी तीन बहनों की है। तीन बहनें, इजाबेल सबसे बड़ी, उससे छोटी लॉटी और उससे छोटी कैजिया। ये तीनों बच्चे एक अच्छी वेल टू do family से हैं, खासी अच्छी फैमिली से हैं, मतलब पैसे की कोई कमी नहीं है इनके पास में। अब कहानी को गौर से सुनना। इस फैमिली के साथ में काफ़ी टाइम से इनकी एक आंटी रह रही थी, जो जब गई तो जाते जाते इन बच्चों के लिए एक गिफ्ट छोड़कर गई। वो गिफ्ट था एक बड़ा सा Dolls House, मतलब किसी गुड़िया का घर। कहने को तो ये एक खिलौना है, लेकिन ये इतना बड़ा है कि दो नौकरों को साथ में उठाकर इसे शिफ्ट करना पड़ा। देखने में ये घर बहुत ही खूबसूरत है। इसे दो लकड़ी के बॉक्स के ऊपर रखा गया है। इसके अंदर पेंट की सी स्मेल आ रही है, इसलिए इसको बाहर रखा गया है और इसे तब अंदर लेके जाया जाएगा जब इसमें से वो पेंट की स्मेल आना बंद हो जाएगी। तीनों बच्चों ने इसे देखते ही शोर मचाना शुरू कर दिया कि इसे खोलो, जल्दी खोलो, हमें देखना है इसके अंदर क्या है। अब जब उसको नाइफ से खोला गया, एक हुक से बंद किया गया था उसको, जब उसे खोला गया तो पूरा घर हमारे सामने आता, जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत था। उसके अंदर एक ड्राइंग रूम था, दो रूम्स थे, एक किचन था। पूरा घर अच्छे से बनाया हुआ था, ऊपर से ही नहीं अंदर से भी बहुत खूबसूरत लगता था वो। तीनों बच्चियां चीख पड़ी क्योंकि ये एक ऐसी चीज थी जो उन्होंने कभी देखी नहीं थी। और उस घर के अंदर एक लैंप भी था जो सबसे छोटी वाली लड़की को बहुत अच्छा लगा। ऑफ कोर्स वो लैंप जल नहीं सकता था, लेकिन देख के ऐसा लगता था वो लैंप जलने को तैयार है। उसके अंदर कोई लिक्विड जैसी चीज़ भी डाली हुई थी जो हिलाने पर हिलती थी। देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा था वो लैंप। ऐसा लग रहा था जैसे वो लैंप केजिया की तरफ देखकर स्माइल कर रहा हो। तीनों बच्चियों को ये घर बहुत पसंद आया। अब अगली सुबह ये तीनों स्कूल जाने के लिए बहुत ज़्यादा बेताब थी। वो पागल हुए जा रही थी अपने साथ की स्कूल की लड़कियों को बताने के लिए कि हमें एक डॉल हाउस मिला है, बहुत खूबसूरत है वो। तो रास्ते में ये जो सबसे बड़ी वाली लड़की है इजाबेल, इसने अपनी दोनों छोटी बहनों को ऐसे कहा कि मैं बताऊंगी सबको, तुम लोग नहीं बताओगी। अब वो बड़ी थी, उसकी बात मानना इनका काम था। लॉटी और केजिया ने ऐसा समझकर मान लिया कि अभी तक उन्हें बताया गया है कि बड़े हमेशा सही होते हैं। इसके अलावा इजाबेल के पास ये भी राइट था कि वो किसको लेके आना चाहती है अपने साथ में, कौन सी इनकी फ्रेंड आएगी देखने के लिए इस Dolls House को। अब वैसे ही इनको स्कूल पहुंचते पहुंचते देर हो गई, तो इजाबेल ने अपनी सारी फ्रेंड्स को जाते ऐसे ही कहा, मेरे पास कुछ है तुम लोगों को बताने के लिए, मैं तुम्हें लंच टाइम पर बताऊंगी। अब जब लंच टाइम हुआ, खेलने का टाइम हुआ, तो सारी लड़कियां आकर इजाबेल के आसपास इकट्ठी हो गई। लेकिन सिर्फ दो लड़कियां, पूरी क्लासरूम में दो ही लड़कियां इस ग्रुप के बाहर थी, और वो लड़कियां थी कैल्वे सिस्टर्स। अब ये कैल्वे सिस्टर्स कौन थी? कैल्वे सिस्टर्स दो लड़कियां थी जो कि एक गरीब फैमिली से बिलोंग करती थी, एक धोबन की बेटियां थी। और बच्चों, इनके फादर जो थे वो जेल में थे। अब इस गांव में एक ही स्कूल था, बहुत दूर दूर तक कोई स्कूल नहीं था। तो लॉयर का बच्चा हो, डॉक्टर का बच्चा हो या एक धोबी का बच्चा हो, सारे के सारे एक ही स्कूल में पढ़ते थे। टीचर्स की भी मजबूरी थी कि उनको सबको साथ में पढ़ाना पड़ता था, और माँ बाप की भी मजबूरी थी कि ऐसे स्कूल में उनको भेजना पड़ता था अपने बच्चों को। तो स्कूल में जितने भी बच्चे जो रिच फैमिली से आते थे वो एक डिस्टेंस मेंटेन करते थे उन बच्चों से जो कि एक गरीब फैमिली से आते थे। तो कैल्वी सिस्टर्स यहाँ पर एक गरीब फैमिली से आती थी, धोबी की बच्चियाँ थी। अब इन दोनों लड़कियों को सारी लड़कियां इग्नोर करती थी क्योंकि इनके फादर प्रिजन में थे, सबसे बड़ा रीज़न तो ये था। और दूसरी चीज़, ये भी खुद बात नहीं करती थी किसी भी लड़की से। अब ये कैल्वी सिस्टर्स में दो लड़कियां थी, लिल और एल्स। अब दोस्तों, सारी लड़कियां आपस में एक दूसरे में मिक्सअप हो जाती थी, लेकिन कहीं ना कहीं एक लाइन ड्रॉ तो करनी ही थी ना, तो क्यों ना कैल्वी सिस्टर्स के आगे वो लाइन ड्रॉ कर दी जाए। कैल्वी सिस्टर्स के सामने वो लाइन ड्रॉ कर दी गई कि उस लाइन से तुम्हें बाहर नहीं जाना। कोई भी उनसे अच्छे से बात नहीं करता था, या फिर ऐसा कहें कि they were not allowed to speak to them. Even ये लड़कियां जो कपड़े पहना करती थी ना, वो भी किसी ना किसी के दिए हुए चिथड़ों पर बनते थे। ये जो बड़ी लड़की थी लिल, इसके चेहरे पर छोटे छोटे निशान थे और इसके जो कपड़े बनते थे वो टेबल के जो टेबल के ऊपर जो बिछाने वाला कपड़ा होता है ना, उससे बनते थे। और छोटी वाली ज़्यादा बात नहीं करती थी, वो जैसे कपड़े पहनती थी लगता जैसे नाइट गाउन पहन रखा है उसने। उसके बाल छोटे छोटे थे और जब भी उसे कुछ कहना होता वो अपनी बड़ी बहन की स्कर्ट खींचती थी, और बड़ी बहन भी उसकी सारी बातें समझ जाती थी। कभी कोई ऐसा मोमेंट नहीं आया था जब वो समझ नहीं पाती थी कि उसकी छोटी बहन क्या कहने की कोशिश कर रही है। अब सारी लड़कियां बात कर रही थी Dolls House के बारे में। जाहिर है कि इन दोनों लड़कियों को उसमें शामिल नहीं किया गया था, लेकिन इनका भी मन था बात करने का, इनका भी मन था नई चीज़ देखने का। भाई आखिर थी तो बच्चियां ही ना। लेकिन इन दोनों को सुनने से कौन रोक सकता था। इजाबेल जब अपनी लाउड आवाज़ में सबको बता रही थी कि हमारे घर पर एक Dolls House आया है, उसके डोर्स बहुत अच्छे हैं, कारपेट बहुत अच्छा है, उसका जो वॉलपेपर है वो बहुत अच्छा है। इतने में केजिया बोलती है कि तुम उसके लैंप के बारे में भी मैं भी तो बताओ। लेकिन उसकी बात को सब इग्नोर कर देते हैं, उसकी बात को कोई ध्यान से सुनता नहीं। यहाँ लिल और एल्स वो उन सब की बातें चुपचाप बैठकर सुन रही थी साइड में। अब ये जो सबसे बड़ी वाली बहन है इजाबेल, ये सिर्फ दो लड़कियों को चुनती है। इसको ही हक था मैंने आपको बताया कि कौन-कौन साथ में इसके जाएगा Dolls House को देखने के लिए स्कूल में से, स्कूल में जो भी लड़कियाँ हैं उनमें से। फिर वो उनमें से दो लड़कियों को चुनती है जो बहुत खुश हो जाती है सुनकर कि ये दोनों आज चलेंगी हमारे साथ वो Dolls House देखने के लिए। अब ऐसे ही एक एक करके दिन ब दिन सारी लड़कियों ने दो दो करके उस Dolls House को देख लिया। बची सिर्फ कैल्वी सिस्टर्स, जिन दोनों को किसी ने इनवाइट नहीं किया। तो केजिया ने एक दिन अपनी मदर से पूछा, अपनी माँ से पूछा, क्या मैं कैल्वी सिस्टर्स को भी ला सकती हूँ ये Dolls House दिखाने के लिए? अब होना क्या था, उसकी माँ ने मना कर दिया। वो बोली कि नहीं, तुम नहीं बुला सकती और मेरे ना करने का रीज़न तुम अच्छे से जानती हो। अब स्कूल में आए दिन रोज़ रोज़ सारी लड़कियाँ उस Dolls House के बारे में बातें करती है। धीरे धीरे बातें कम होने लगती है, लोगों का इंटरेस्ट अब Dolls House से हटने लगता है, क्योंकि अब क-, कितने दिन तक बात करेंगे भाई एक ही चीज़ के बारे में। कैल्वी सिस्टर्स ने अब तक वो Dolls House देखा नहीं था। अब बाकी लड़कियों का टॉपिक चेंज हो गया बात करने का। वो लोग अब ये बात करने लगी कि ये जो दोनों लड़कियाँ हैं, लिल और एल्स, ये दोनों भी एक दिन अपनी माँ की तरह वॉशर वुमेन ही बनेगी। जब एक लड़की ने ऐसा कहा तो बाकी लड़कियाँ उसके साथ में हंसने लगी। एक लड़की ने कहा कि चलो उनसे पूछ कर आते हैं, लिल से पूछ कर आते हैं, क्या वो अपनी माँ की तरह एक वॉशर वुमेन बनेगी क्या बड़ी होकर। देख रहे हो दोस्तों, सिर्फ मज़े लेने के लिए। बाकी लड़कियों में एक डेयरिंग वाली बात थी, क्या तुम वाकई में जाकर ऐसा पूछने वाली हो? तो उस लड़की ने बोला, मैं डरती नहीं हूँ, मैं जाकर पूछ लूँगी। वो जाती है और जाकर पूछ लेती है, हे लिल, क्या तुम भी अपनी माँ की तरह वॉशर वुमेन बनोगी? अब आप क्या सोचते हो, लिल ने क्या जवाब दिया होगा? लिल ने इस बात का कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि एक छोटी सी स्माइल पास की उसकी तरफ। उसको गुस्सा आया कि मैं इसका मजाक बना रही हूँ, लेकिन ये बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं कर रही है। लेकिन लिल ने उसको हर्ट करने के नज़रिए से स्माइल पास नहीं की थी, बल्कि लिल को ऐसा लग रहा था जैसे उसने मान लिया है कि वो सोसाइटी के सबसे निचले पायदान में रहती है। और इस बात में गलत क्या है, उसकी माँ ने अगर धोबन का काम किया है तो वो भी आगे चलकर अगर ये काम कर ले तो इसमें बुराई क्या है। उस लड़की को गुस्सा आया कि इसने मेरी बात का रिएक्ट क्यों नहीं किया। तब उसने एक बात और बोली, अच्छा अच्छा, तुम्हारे फादर तो जेल में है ना। ये बात सुनकर उन लड़कियों को थोड़ा हर्ट हुआ, वो थोड़ी उदास हो गई और अब उस लड़की को मज़ा आया। अब ये किस्सा यहीं ख़त्म होता है दोस्तों। ये तीनों लड़कियां अपने घर जाती है। मैंने आपको बताया केजिया जो थी वो थोड़ी डिफरेंट थी अपनी दोनों सिस्टर्स से। अब एक दिन केजिया की नज़र पड़ती है लिल और एल्स पे। तब केजिया ने ऐसा पूछा लिल से जाकर कि क्या तुम हमारे घर में जो Dolls House आया है वो देखना पसंद करोगी? तो इस पर लिल ने क्या जवाब दिया, वो बोली कि अगर तुम्हारे घर वाले पसंद नहीं करते कि तुम हमसे बात करो तो तुम हमसे बात करने क्यों आ रही हो।
तब साथ में जो उसकी बहन थी छोटी एल्स, उसने उसकी स्कर्ट खींची। शायद वो वो छोटी बच्ची देखना चाहती थी उस Dolls House को जिसकी सब स्कूल में बातें करते थे। और केजिया उन दोनों को अपने साथ में ले गई अपना Dolls House दिखाने। जैसे ही उन्होंने Dolls House देखा, उन दोनों लड़कियों की साँसें रुक गई। वो इतना खूबसूरत था, उसके अंदर एक खूबसूरत लैंप पड़ा था। एल्स तो जैसे पत्थर की तरह खड़ी होकर उस Dolls House को देख रही थी। तभी एक कड़कती सी आवाज सुनाई देती है घर में किसी बड़े की, आंट बैरल की। उन्होंने चिल्लाकर केजिया को बोला कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इन दोनों लड़कियों को अंदर लाने की। और उन्होंने जल्दी जल्दी हुश कर कर उन दोनों बच्चियों को भगा दिया, जैसे वो इंसान के बच्चे ना हो, किसी जानवर के बच्चे हो। और उन्होंने अपनी लड़की केजिया को भी बहुत डांटा और Dolls House का दरवाजा बंद कर दिया। कैल्वी सिस्टर्स वहां से भागकर कहीं दूर चली गई। वो कहीं दूर जाकर एक पाइप के ऊपर जाकर बैठ गई, दोनों बहनें एक दूसरे के साथ में। तो एल्स जो कुछ बोलती नहीं थी, उसने पहली बार इस कहानी में बोला अपनी बड़ी बहन से कि वो लैंप कितना खूबसूरत था ना। और यहीं पर ये स्टोरी दोस्तों खत्म होती है। देखिए दोस्तों, katherine Mansfield मुझे इसलिए बहुत अच्छी लगती थी क्योंकि उन्होंने इस कहानी के थ्रू ये बताने की कोशिश की है कि जो चीज़ें अमीर के बच्चों को अच्छी लग सकती है वो गरीब के बच्चों को क्यों नहीं। आखिर वो भी तो भगवान का ही तो एक रूप है। यहीं पर ये कहानी खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।